नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एन॰ एन॰ क्लासेस में। और दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, और ये जानकारी संबंधित है वन आरक्षी भर्ती परीक्षा जो 16 तारीख को हुई है, उसके संदर्भ में आयोग ने एक प्रेस विज्ञप्ति यहाँ पे जारी की है और ये प्रेस विज्ञप्ति अभी यहाँ पे अपलोड हुई है, तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा अवगत करा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा गया है, वन आरक्षी भर्ती परीक्षा के संबंध में सोशल मीडिया में प्रकाशित अभिलेखों समाचारों के संबंध में, यानी कि जो दो ओएमआर सीट जो वायरल हुई थी उनके बारे में इन्होंने ये प्रेस विज्ञप्ति रिलीज़ की है। अब ये इसमें क्या बता रहे हैं चलिए जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे बताया गया है, आयोग द्वारा दिनांक 16/2/2020 को दो पाली में वन आरक्षी पद के लिए लिखित परीक्षा कराई गई। इस परीक्षा के उपरांत दिनांक 17/2/2020 के समाचार पत्रों में सोशल मीडिया में इस परीक्षा से संबंधित सामग्री के बारे में समाचार प्रकाशित हुए। इसके साथ ही उत्तराखंड क्रांति दल, युवा मोर्चा तथा उत्तराखंड बेरोजगार संघ के प्रतिनिधियों द्वारा आयोग कार्यालय में आकर सोशल मीडिया में प्रकाशित सामग्री उपलब्ध कराते हुए इस मामले की जाँच कराने का अनुरोध किया गया। अब देखिए आगे क्या बता रहे हैं, सोशल मीडिया में मुख्य रूप से दो तरह की सामग्री प्रकाशित है। पहला अभिलेख, यहाँ पे अनुक्रमांक दिया है, अभ्यर्थी के बारे में बताया गया, अभ्यर्थी का नाम यहाँ पे जसपाल शर्मा बताया गया है जो कि हरबर्टपुर निवासी है। इस अभ्यर्थी ने आयोग कार्यालय में उपस्थित होकर अवगत कराया कि उसने यह फोटो स्वयं परीक्षा समाप्त होने के उपरांत लिया था, क्योंकि परीक्षा समाप्त होने पर उनके मोबाइल फ़ोन वापस कर दिए गए थे, किंतु ओएमआर सीट कलेक्ट की जा रही थी। रात आठ बजे उसने स्वयं इसे व्हाट्सएप के माध्यम से अपलोड किया है। दूसरा अभिलेख द्वितीय पाली की इस प्रश्न पुस्तिका के एक पृष्ठ का एक भाग है, जिसमें प्रश्न संख्या इकचालीस से उनचास तक के कुल नौ प्रश्न तथा ओएमआर सीट के एक छोटे से अंश की इमेज दिखाई जा रही है। इस इमेज में एक व्यक्ति का हाथ भी दिख रहा है। यह फोटो अब यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया गया है, मोबाइल नंबर से तीन बज के तीन मिनट पर अपलोड की गई बताई जा रही है। आयोग कार्यालय इस नंबर पर कई बार बार कॉल कर चुका है, किंतु यह नंबर स्विच ऑफ जा रहा है तथा ट्रू कॉलर में इस नंबर का नाम फेकिंग न्यूज़ दिख रहा है, यानी फर्जी समाचार। तो आगे देख लीजिए आगे क्या बता रही हैं। आयोग ने समस्त तथ्यों को देखते हुए यह निर्णय लिया है कि प्रथम दृष्टया ये मामले गंभीर प्रकृति के नहीं लगते, तथापि इनकी प्राथमिक जांच उत्तराखंड पुलिस के साइबर सेल के माध्यम से करा ली जाए, जिससे अभ्यर्थी श्री जसपाल शर्मा के कथन की पुष्टि हो सके व दूसरी इमेज के संबंध में भी स्थिति स्पष्ट हो सके। आयोग ने यह भी विचार किया कि इन मामलों को देखते हुए परीक्षा कक्ष में मोबाइल प्रतिबंधित किया जाना अत्यंत महत्वपूर्ण है, अतः भविष्य में परीक्षा केंद्रों पर मोबाइल फोन की चेकिंग तथा उनके रख रखाव के संबंध में स्पष्ट प्रक्रिया व दिशा निर्देश जारी करने के लिए आयोग की पूर्ण बैठक में शीघ्र विचार किया जाएगा। तो देखिए पहली ओएमआर सीट का तो मामला यहाँ पे क्लियर हो गया है कि ये जसपाल शर्मा का था, लेकिन जो दूसरी ओएमआर सीट है उसका भी कोई क्लेरिफिकेशन नहीं आया है। और देखिए अगर आयोग को इसे बिल्कुल गंभीरता से लेना चाहिए, क्योंकि अगर नकल हुई है तो कहीं ना कहीं इसमें जो बच्चा अच्छे से पढ़ रहा है, जो मेहनत कर रहा है, उसे उसके साथ अन्याय हो रहा है। तो यहाँ पे आयोग को इसको सही से जांच करवानी चाहिए। हालांकि एसआईटी गठित हो चुकी है पुलिस की और वो इस मामले को गंभीरता से देखेंगे। तो देखिए दोस्तों अभी ये विज्ञप्ति रिलीज़ हो गई है, बाकी अगर कोई नई अपडेट इसके बारे में आती है तो मैं आपको उपलब्ध कराता रहूँगा। दोस्तों, अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ये जानकारी पहले से पहले और जल्द से जल्द मिल सके। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।